नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, यस बैंक का शेयर काफी लाइमलाइट में आता हुआ दिख रहा है, काफी ज्यादा एक्शन में भी आता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट आज मेरे वीडियो पे एक कोई व्यूअर है जिनका कमेंट आया था मेरे पास, इन्फोसिस का स्टॉक वो होल्ड करते हैं, उन्होंने बोला था कि मैं लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकता हूं, क्या मैं इसे रखूं? तो मैंने उन्हें कहा था sure you can hold. And उसके बाद उस पर एक सडन रिप्लाई देखा मैंने जब उन्होंने बोला कि इन्फोसिस बेच के आप यस बैंक ले लो, तो मैंने कोई रिप्लाई नहीं दिया। बट मुझे लगता है ये इस तरीके की बिल्कुल भी रिकमेंडेशन किसी को भी नहीं देनी चाहिए। उनके पास एक बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है जो लॉन्ग टर्म में पैसा बना के देता हुआ है, एंड आप एक ऐसा शेयर उन्हें थमा रहे हो जिसका लॉन्ग टर्म का हिसाब ही नहीं पता। अभी काफी लोगों को यस बैंक के बारे में ये बात शायद मेरी चुभ गई होगी या बुरी भी लग रही होगी, बट जो एक जेन्युइन इन्वेस्टर है स्टॉक मार्केट में उसे पता है कि यस बैंक एक अलग स्टॉक है एंड इन्फोसिस एक अलग स्टॉक है। दोनों ने अपनी अपनी मेंटेन करी है पोजीशन एंड रिस्पेक्ट अलग तरीके से। अगर आप इन्फोसिस को यस बैंक से कंपेयर करते हो तो मेरे हिसाब से वो कहीं से कहीं तक कहीं से कहीं तक भी मैच नहीं करेगा। अगर आप इन्फोसिस का पांच साल का चार्ट खोलोगे, रिटर्न्स देखोगे तो आपको इन्फोसिस में लगभग लगभग 202% के रिटर्न्स दिखेंगे। एंड अगर आप यस बैंक का स्टॉक खोलोगे, लॉन्ग टर्म के अकॉर्डिंग उन्होंने पूछा था, तो यस बैंक के स्टॉक के बारे में बात करूं मैं आप सभी के साथ, तो यस बैंक के पांच साल के रिटर्न देखोगे आप तो स्टॉक में 96% के नेगेटिव रिटर्न्स हैं। स्टॉक कहीं ना कहीं दिवालिया घोषित हो गया, इसलिए चलिए कोई बात नहीं, लॉन्ग टर्म की बात कर लेते हैं। जब कंपनी 2005 से तब भी देखें तो लगभग 10% के रिटर्न से आप इन्फोसिस देखेंगे तो शायद आपको काफी मल्टी बैगर दिखेगा। बट चलिए कोई बात नहीं, बात करेंगे यस बैंक स्टॉक लाइमलाइट में आता हुआ दिख रहा है। आज भी स्टॉक में लगभग 16 करोड़ शेयर्स ट्रेड हुए हैं एंड एवरेज वॉल्यूम इस स्टॉक के साढ़े छह करोड़ शेयर्स के हैं, यानी कि 6.5 करोड़ शेयर्स के एवरेज वॉल्यूम्स के सामने स्टॉक में 16 करोड़ शेयर्स ट्रेड हुए हैं। सबसे बड़ी बात जो है वो इस स्टॉक के लिए जो खबर आई है वो आज नहीं कल नहीं, 18 जुलाई यानी 3-4 दिन पहले आई थी एंड वो काफी इंपैक्टफुल न्यूज थी। एंड स्टॉक में आप सभी ने काफी शानदार तेजी भी देखी है एंड कंपनी जो है धीरे धीरे करके क्रेडिट कार्ड भी आप सभी को पता है चालू हो चुके हैं एंड पचास हजार क्रेडिट कार्ड्स का टारगेट है एंड ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं अचीव भी कर रही है कंपनी, धीरे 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 करके ग्रो करने की कोशिश कर रही है एंड सब कुछ अच्छा होता हुआ दिख रहा है। बट क्या यहां खरीदारी करनी चाहिए, क्या है इस स्टॉक की असली कहानी, वो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, ये स्टॉक में जो तेजी बन रही है उसके पीछे का रीजन क्या है। दो चार दिन पहले जैसा कि मैंने आप सभी के साथ शेयर करा, एटीन्थ ऑफ जुलाई को कंपनी की तरफ से एक खबर आई, 480 बिलियन रुपीस के जो इनके पास डेट्स प्रोविजन से एनपीए थे वो इनके एआरसी को बेच दिए गए हैं। अब ये क्या है प्रोविजन एनपीए एंड एआरसी, इसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले 480 फोर एटी बिलियन रुपीस का मतलब होता है 48 करोड़ रुपीस। मैं आपको ये बता दूं 48 करोड़ रुपीस का मतलब है लगभग 48 करोड़ रुपए के जो एनपीएस थे कंपनी के ऊपर, वो कंपनी ने बेच दिए हैं एआरसी को। फॉर एग्जाम्पल ये है यस बैंक, इनके पास एनपीए है एंड मान लीजिए ये है एआरसी। अब एआरसी का मतलब जो होता है वो होता है asset reconstruction company. That means आप सभी ने पढ़ा होगा बैंकिंग स्टॉक्स के साथ एक एनपीए या जीएनपीए या प्रोविजन से हमेशा जुड़ा होता है। इनका मतलब क्या होता है, क्या मायने रखते हैं ये बैंकिंग स्टॉक्स के लिए? इनका मतलब होता है फॉर एग्जांपल मैं मैंने यस बैंक से रुपए ले लिए एज अ लोन और एज अ क्रेडिट कार्ड, कुछ भी ले लिया मान लीजिए, एंड मैंने वापस नहीं कर रहा। ये लोग क्या कर सकते हैं? कुछ नहीं, ये मुझसे बार बार करें बट मैंने वापस कर ही नहीं रहा, तो मेरा जो लोन लिया हुआ पैसा इन लोगों से वो मेरा एनपीए में चला जाएगा, ठीक है। तो मैंने वापस नहीं करा, मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट, जो पैसे ये लोग वापस नहीं ले पा रहे हैं अपने क्लाइंट से, अब वो क्या करते हैं, अब इसके पास 48 करोड़ के एनपीएस एंड प्रोविजंस हो गए। तो इन्होंने क्या करा, एआरसी से बोला कि ये 48 करोड़ के रुपीस हैं, इन इन लोगों पे है, मैं सारा डाटा एंड सारी डिटेल्स आपको देता हूं एंड आपके हो जाएंगे ये 48 करोड़, आप खरीद लो इन एनपीएस को। तो ये क्या करता है कि ये कहता है भाई मैं आपके 48 करोड़ के एनपीए केवल और केवल 4 करोड़ में खरीदूंगा। ये कहते हैं ठीक है, मुझे तो कुछ मिल नहीं रहा, आप 4 करोड़ में ले लो। तो इन्होंने 48 करोड़ का माल 4 करोड़ में ले लिया। अब उसके बाद ये उन लोगों से किस तरीके से पैसे निकालते हैं, वो तरीका काफी ज्यादा खराब होता है, गंदा होता है, बट हाँ इनका तो काम ही वो है, तो ये लोग करते हैं किसी भी तरीके से। अब वो 4 करोड़ के या पूरे 40 करोड़ निकाल लें, 48 करोड़ निकाल लें, या एक भी ना निकाल पाए, कंपनी का उससे कोई वास्ता नहीं है, लेना देना नहीं है, कंपनी को 4 करोड़ मिल गए सिंपल। तो इसी प्रकार के कुछ एनपीएस एंड प्रोविजंस कंपनी ने लगभग कंपनी ने 80% एनपीए जो है वो बेच दिए एआरसी को, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को। उसके बाद स्टॉक में एक फ्रेश जान और तेजी बनती हुई दिख रही है। बट अब मैं आप इसको इस स्टॉक के बारे में थोड़ी सी जानकारी दूं चार्ट्स के अकॉर्डिंग, तो मैंने आपको खबर दे दी। तो पिछले 6 महीने में इस तरीके के स्पाइक पहले भी आए हैं। फॉर एग्जाम्पल लगभग 31 मार्च को ये स्टॉक का प्राइस बारह रुपए पच्चीस पैसे पे था एंड स्टॉक भाग के आप सभी ट्रस्ट करिए 8 अप्रैल यानी 4-5 ट्रेडिंग सेशन में साढ़े पंद्रह रुपए का हो गया, 60% के रिटर्न बन गए ऑलमोस्ट। ये 60 के तो नहीं बनेंगे बट हाँ एग्जैक्टली मैं आपको फिगर आउट करके कोशिश करूँ तो 30% के रिटर्न 5 दिन में। तो इस प्रकार की मूव पहले भी दे चुका है। तो प्लीज यार रिक्वेस्ट करूंगा किसी दूसरे बंदे को ऐसी रिकमेंड मत करिए, ऐसी रिकमेंडेशन मत दीजिए कि आप इन्फोसिस बेच के यस बैंक ले लो। हो सकता है ये रिकमेंडेशन आपकी उस बंदे के लिए बहुत हैवी पड़ जाए। मेरी रिक्वेस्ट है, देखिए मुझे पता है मेरे को क्या लेना है क्या बेचना है, बट शायद वो कोई नया हो मार्केट में, हो सकता है उनका पैसा बहुत कीमती हो, बहुत ज्यादा सेफ्टी से उन्होंने इन्वेस्ट करा हो, हो सकता है कुछ भी हो सकता है। बट हाँ आप ऐसी रिक्वेस्ट ना दीजिए, मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है आपसे। चलिए कोई बात नहीं, अभी यस बैंक का स्टॉक खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, मैं अपना व्यू दूं तो मेरे पास यस बैंक के लिए कोई जगह नहीं है।
मेरे पास यस बैंक अगर मैं खरीद रहा हूं तो मेरे पास मार्केट के लीडर बहुत सारे हैं प्राइवेट बैंक मेरे पास आईसीआईसीआई बैंक है, एचडीएफसी बैंक है, मैं वहां पैसा लगाना पसंद करूंगा। एंड हर एक बंदे का स्टॉक मार्केट में अलग व्यू होता है। हो सकता है आपको इन सबसे अच्छा यस बैंक लगता हो, बिल्कुल ठीक हो आप भी, क्योंकि यस बैंक में अच्छी दिख रही है, ग्रोथ दिख रही है, आगे चल के बढ़ेगा स्टॉक, नो डाउट बीस भी होगा, पचास भी होगा, बट मैं फिर भी आईसीआईसीआई लूंगा क्योंकि मुझे लगता है आईसीआईसीआई भी भाई आठ सौ नौ सौ वाला पंद्रह सौ भी होगा, दो हज़ार भी होगा, तो मैं वहां लगाना पैसा ज्यादा पसंद करूंगा जहां मैनेजमेंट थोड़ा हैवी है। बाकी यस बैंक का स्टॉक की बात करें तो काफी अच्छा दिख रहा है इन लेवल्स पे एंड काफी अच्छी मूव भी आ रही है। हो सकता है आप लोगों को ये स्टॉक साढ़े पंद्रह रुपए तक जाता हुआ दिखे, बट उसके ऊपर की मुझे अभी तेजी नहीं दिखती है। लेकिन इन केस ये स्टॉक अपने एट्थ ऑफ अप्रैल के, जिसके बारे में मैंने अभी बात करा, fifteen point six five, fifteen point six के हाइज निकालता है सेवन के, सॉरी, तो स्टॉक में काफी बड़ी तेजी बन सकती है, जहां ये स्टॉक आपको सत्रह से अठारह रुपए तक भी जाता हुआ दिख सकता है। तो ये मेरी वीडियो यस बैंक के स्टॉक को लेकर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.